प्रश्न एक, यदि आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य दो सौ चालीस रुपया है तो बारह किलोग्राम चीनी का मूल्य ज्ञात कीजिए। प्रश्न एक क्या दिया हुआ है, आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य दो सौ चालीस रुपया। तो लिखेंगे यहाँ पे आठ किलोग्राम, आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य, आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य कितना दिया हुआ है, दो सौ चालीस रुपया। आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य है दो सौ चालीस रुपया। ठीक है, तो हमसे पूछ रहा है बारह किलोग्राम चीनी का मूल्य। तो पहले हम एक किलोग्राम चीनी का मूल्य निकालेंगे। तो आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम एक किलोग्राम चीनी का मूल्य निकाल लेंगे, उसके बाद कितना भी किलोग्राम का पूछे निकल जाएगा। तो लिखेंगे एक किलोग्राम, तो एक किलोग्राम चीनी का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस बटा आठ रुपया। ठीक है, तो आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य दिया हुआ है दो सौ चालीस रुपया। तो एक किलोग्राम, देखिए किलोग्राम, तो इस तरह करने पे क्या हुआ, यहाँ पे किलोग्राम है, यहाँ पे चीनी है, यहाँ पे इसके नीचे का है, यहाँ पे मूल्य है। तो एक किलोग्राम चीनी का मूल्य यानी यही चीज़ यहाँ पे लिखना है। तो हम लिखे नहीं है, बस इस तरह से चिन्ह दे दिए हैं ताकि पता चले कि जो ऊपर लिखा हुआ है वही यहाँ पे लिखाएगा। तो एक किलोग्राम चीनी का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस बटा आठ रुपया, यानी आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य दिया हुआ है दो सौ चालीस रुपया। ठीक है, तो पहले हम एक किलोग्राम चीनी का मूल्य निकाल लेंगे। तो कैसे निकलेगा, तो आठ से भाग दे देंगे, क्योंकि आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य दिया हुआ है। तो हमसे अब कितना का पूछ रहा है, अब पूछ रहा है बारह किलोग्राम चीनी। तो देखिए एक किलोग्राम का जब निकल गया तो हम अब कितना भी पूछे, कितना भी किलोग्राम का पूछे उसको हम निकाल सकते हैं। तो बारह क्या लिखना है यहाँ पे, बारह किलोग्राम चीनी का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस बटा आठ गुना बारह। तो एक किलोग्राम चीनी का मूल्य कितना निकाले थे, दो सौ चालीस बटा आठ, यानी दो सौ चालीस को आठ से भाग देंगे तब एक किलोग्राम चीनी का निकल जाएगा। अगर एक किलोग्राम चीनी का मूल्य पूछता तो आठ तिया चौबीस यानी तीस रुपया हो जाता। देखिए दो सौ चालीस को आठ से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, तीस रुपया। ठीक है, तो हम इसको यहाँ पे तीस हम नहीं लिखें क्योंकि पूछ तो नहीं रहा है एक किलोग्राम का चीनी का मूल्य, इसलिए बस हम इतना ही छोड़ देंगे। अब बारह किलोग्राम चीनी का मूल्य कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस बटा आठ, ठीक है। एक किलोग्राम चीनी का मूल्य कितना है, दो सौ चालीस बटा आठ इतना है, उससे बारह गुना कर देंगे क्योंकि बारह किलोग्राम का पूछ रहा है। तो एक किलोग्राम का हम निकाल चुके हैं दो सौ चालीस बटा आठ, उसमें बारह गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा। तो देखिए आठ से इसको हम काट देंगे तो कितना आ जाएगा, तीस, आठ तिया चौबीस और दो सौ चालीस यानी तीस बार में कट जाएगा आठ से। तो तीस गुना बारह कितना हो गया, बारह तिया छत्तीस यानी तीन सौ साठ रुपया। तो दो सौ चालीस को हम आठ से काटेंगे यानी आठ से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो देखिए हम ऊपर तीस लिख दिए हैं, यानी एक किलोग्राम चीनी का मूल्य कितना है, तीस रुपया। दो सौ चालीस को आठ से भाग देंगे तो कितना आएगा, तीस। अब तीस को बारह से गुना कर देंगे तो बारह तिया छत्तीस यानी तीस गुना बारह हो जाएगा तीन सौ साठ, बारह तिया छत्तीस और एक शून्य, तीन सौ साठ रुपया। तो बारह किलोग्राम चीनी का मूल्य कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ रुपया। तो इस तरह से आप डैश भी दे सकते हैं, चाहे तो आप लिख भी सकते हैं इसको, जैसे यहाँ पे आप लिख दीजिए एक किलोग्राम चीनी का मूल्य, या इस तरह से आप डैश भी दे सकते हैं। उसी तरह यहाँ पे किलोग्राम यहाँ पे होगा, देखिए इस तरह डैश दिया हुआ मतलब कि किलोग्राम यहाँ पे होगा, चीनी यहाँ पे होगा, का यहाँ पे होगा और मूल्य यहाँ पे होगा। तो बारह किलोग्राम चीनी का मूल्य बराबर तीन सौ साठ रुपया। प्रश्न दो, किसी व्यक्ति ने एक पुस्तक की तीन प्रतियां पचहत्तर रुपया में खरीदी, बताइए कि तीन सौ रुपया में वह व्यक्ति पुस्तक की कितनी प्रतियां खरीद सकता है। तो प्रश्न दो, प्रश्न दो क्या कह रहा है कि किसी व्यक्ति ने एक पुस्तक की तीन प्रतियां पचहत्तर रुपया में खरीदी, तो बताइए कि तीन सौ रुपया में वह व्यक्ति पुस्तक की कितनी प्रतियां खरीद सकता है। तो हम लिखेंगे पचहत्तर रुपया में, पचहत्तर रुपया में कितना प्रतियां हो रहा है, तीन प्रतियां। तो पचहत्तर रुपया में तीन, तो कह रहा है किसी व्यक्ति ने एक पुस्तक की तीन प्रतियां पचहत्तर रुपया में खरीदी। तो देखिए हम लिख लेंगे पचहत्तर रुपया में तीन प्रतियां, तो एक रुपया में कितना प्रतियां हो जाएगा पुस्तक की, तो लिखेंगे एक, एक रुपया में तीन बटा पच्चीस, ये तीन बटा पचहत्तर प्रतियां, ठीक है।
देखिए यहाँ पे हम पचहत्तर पचहत्तर को पहले क्यों लिखेंगे, क्योंकि तीन सौ रुपया में पूछ रहा है कि तीन सौ रुपया में कितना प्रतियाँ खरीदी जा सकती हैं पुस्तक की, ठीक है। तो तीन सौ रुपया में पूछ रहा है, रुपया के यहाँ पे बात कर रहा है, रुपया में पूछ रहा है, तो इसीलिए हम रुपया को पहले लिखेंगे, ठीक है। जिसका पूछे जिस वही चीज़ को हम पहले लिख लेंगे। अगर यही कहता कि एक प्रतियां का दाम है इतना, तो दस का बताइए, तो हम यानी पूछता कि पाँच प्रतियां का दाम है इतना, तो हम पहले लिखते पाँच प्रतियां का दाम इतना, एक प्रतियां का दाम निकालते हैं। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि तीन सौ रुपया में कितना प्रतियां खरीदी जा सकती हैं, तो इसीलिए हम पचहत्तर रुपया को पहले लिखेंगे। तो पचहत्तर रुपया में तीन प्रतियां, तो एक रुपया में कितना हो जाएगा, तीन बटा पचहत्तर प्रतियां। अब पूछ रहा है तीन सौ रुपया में, तो लिख लेंगे अतः तीन सौ रुपया में कितना हो जाएगा, तीन बटा पचहत्तर गुना तीन सौ, तीन बटा पचहत्तर गुना तीन सौ प्रतियां, तो कितना आ जाएगा बराबर, देखिए तीन से पचहत्तर कट जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर होता है तो तीन से काट देंगे, ठीक है, तीन से पचहत्तर को पच्चीस बार में काट देंगे। अब पच्चीस से देखिए तीन सौ कितना बार में कट जाएगा, पच्चीस गुना एक पच्चीस, पाँच इधर गया तो पचास हो गया, यानी पच्चीस दूना पचास, कितना आ गया बारह प्रतियां। तो लिख लेंगे बराबर बारह प्रतियां, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बारह। तो इसको किस तरह से हल करना है, क्या पूछ रहा था कि तीन सौ रुपया में वह व्यक्ति पुस्तक की कितनी प्रतियां खरीद सकता है, तो पचहत्तर रुपया में तीन प्रतियां दिया हुआ है, यानी वह व्यक्ति जो है पचहत्तर रुपया में तीन प्रतियां खरीदता है। तो पचहत्तर रुपया में तीन प्रतियां, तो एक रुपया में कितना प्रतियां होगा, तीन को पचहत्तर से भाग देंगे, ठीक है, पचहत्तर रुपया में तीन, तो एक रुपया में तीन बटा पचहत्तर, तीन सौ रुपया में तीन बटा पचहत्तर गुना तीन सौ, जब एक रुपया में निकल गया तीन बटा पचहत्तर, तो फिर चाहे कितना का भी दे, जैसे पाँच सौ रुपया में पूछा तो पाँच सौ से गुना करते हैं, तो एक रुपया का पहले निकाल लिए हैं, एक रुपया में कितना प्रतियाँ होगा, उसके बाद तीन सौ प्रतियाँ यानी तीन बटा पचहत्तर गुना तीन सौ करेंगे तो तीन से पचहत्तर पच्चीस बार में कट जाएगा, और पच्चीस से तीन सौ बारह बार में कट जाएगा, यानी बारह प्रतियाँ इसका उत्तर होगा। तो इस तरह प्रश्न दो हल करेंगे।
प्रश्न तीन, यदि तीन दर्जन केले का मूल्य पैंतालीस रुपया है तो बताइए बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया में कितने केले खरीदे जा सकते हैं। प्रश्न तीन क्या कह रहा है, कह रहा है कि तीन दर्जन केले का मूल्य पैंतालीस रुपया है तो बताइए कि बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया में, यानी रुपया में पूछ रहा है, ठीक है, यानी बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया में कितने केले खरीदे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम रुपया लिखेंगे, क्या लिखेंगे, पैंतालीस रुपया में, पैंतालीस रुपया में कितना केले खरीदा जा सकता है, तीन दर्जन। देखिए तीन दर तीन दर्जन केले का मूल्य दिया पैंतालीस रुपया, ठीक है, तो पैंतालीस रुपया में कितना केले, तीन दर्जन, तो पैंतालीस रुपया को हम पहले लिख लेंगे, ये नहीं लिखेंगे तीन दर्जन केले का दाम है पैंतालीस रुपया, ठीक है। तो अगर यही पूछता कि दस दर्जन केले का दाम कितना होगा, तब हम लिखते तीन दर्जन केले का मूल्य पैंतालीस रुपया, तो एक दर्जन का दाम निकालते। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया में कितने केले खरीदे जा सकते हैं, तो रुपया का बात हो रहा है, रुपया रुपया से केला को निकालना है, ठीक है। तो पैंतालीस रुपया पहले रुपया को लिख लेंगे, तो पैंतालीस रुपया में कितना केला हो रहा है, तीन दर्जन, तो तीन दर्जन यानी बारह या छत्तीस, ठीक है। एक दर्जन में कितना होता है, बारह केले, एक दर्जन में बारह पीस होता है, कुछ भी हो, तो एक दर्जन में बारह केले होगा, तो तीन दर्जन में कितना हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस, यानी पैंतालीस रुपया में छत्तीस केले, ठीक है। छत्तीस कहाँ से आया, तो तीन दर्जन से आया है। छत्तीस कहाँ से आया है, तीन दर्जन से। एक दर्जन में बारह केला होता है, तो तीन दर्जन में बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस हम तीन दर्जन केले है दिया हुआ, तो उससे हम लिखे हैं। अब ये नहीं समझना कि छत्तीस तो वहाँ पे है नहीं, तो वहाँ पे दर्जन है, तीन दर्जन है, तो तीन दर्जन में छत्तीस, एक दर्जन में बारह, दो दर्जन में चौबीस, तीन दर्जन में छत्तीस। तो एक रुपया में कितना केले हो जाएगा, तो एक रुपया में छत्तीस को पैंतालीस से भाग देंगे। देखिए जो पहले रहता है उससे भाग देते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे रहता है शुरू में उसी से, उसी को नीचे लिखते हैं। तो पैंतालीस रुपया में छत्तीस केले, तो एक रुपया में छत्तीस बटा पैंतालीस केले, इस तरह लिख लेंगे। अब कितना का पूछ रहा है, अब हमसे पूछ रहा है बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया। तो बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया में कितना केला हो जाएगा, छत्तीस बटा पैंतालीस गुना बाईस दशमलव पाँच शून्य, यानी एक रुपया में हम निकाल चुके थे कि इतना केला होगा, कितना, छत्तीस बटा पैंतालीस एक रुपया में, पैंतालीस रुपया में छत्तीस केले, तो एक रुपया में छत्तीस बटा पैंतालीस, तो बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया में एक रुपया में जितना केला होता था उसमें बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपया निकाल लेंगे, ये गुना कर देंगे, ठीक है, क्योंकि एक रुपया में छत्तीस बटा पैंतालीस केले, तो साढ़े बाईस रुपया में छत्तीस बटा पैंतालीस गुना साढ़े बाईस कर देंगे। अब इसको हम गुना करते हैं, तो देखिए इसको हम लिख लेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हम लिख रहे हैं तो छत्तीस बटा पैंतालीस गुना छत्तीस बटा पैंतालीस गुना बाईस दशमलव पाँच शून्य है। तो देखिए दशमलव हटाएंगे तो बटा में सौ आ जाएगा। सौ कैसे आएगा, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है, दशमलव के बाद दो अंक है, तो बटा में एक पे दो शून्य देंगे, एक पे कितना शून्य देंगे, दो शून्य देंगे, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है। तो दशमलव हटाएंगे तो सौ आ जाएगा। तो इसको काट देंगे। अब देखिए एक शून्य से एक शून्य कट गया, ठीक है। नौ से देखिए दोनों कट रहा है, नौ चौक छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, नौ से दोनों कट रहा था, नौ चौक छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, तो काट लेंगे। अब पाँच से इसको काट लेंगे, तो देखिए पाँच चौक पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस, दो इधर गया तो पच्चीस हो गया, यानी पाँच पचे पच्चीस, पैंतालीस बार में कट जाएगा, ठीक है। पाँच चौक बीस, दो इधर गया तो पच्चीस हो गया, यानी पैंतालीस बार में, पैंतालीस पच्चीस दो सौ पच्चीस, ये भी कट गया। अब इसको काट लेते हैं, पाँच दूना दस, पाँच नमा पैंतालीस, देखिए पाँच दूना दस, पाँच नमा पैंतालीस, पाँच पाँच से दोनों कट रहा है, पाँच दूना दस, पाँच नमा पैंतालीस। अब दो से चार काट लेंगे, दो दूना चार, दो दूना चार, यानी कितना आ गया, नौ दूना अठारह, यानी कितना आ गया, अट्ठारह केले, अठारह केले आ गया। तो अठारह केले को हम लिख सकते हैं, कितना आया, अठारह केले आया। तो हम जानते हैं कि एक दर्जन में बारह केले होता है, ठीक है। तो इसको दर्जन में बदलने के लिए क्या करेंगे, बारह से भागा देंगे, यानी अठारह बटा बारह दर्जन हो जाएगा, अठारह बटा बारह दर्जन। तो अठारह केला है, ठीक है, तो उसको दर्जन में बदलने के लिए बारह से भाग देंगे। क्यों बारह से भाग देंगे, क्योंकि एक दर्जन में बारह पीस होता है, ठीक है। तो अठारह को बारह से भाग देंगे तो ये दर्जन में बदल जाएगा, यानी अठारह बटा बारह दर्जन, यानी कितना हो जाएगा, तो देखिए छः से कट रहा है दोनों, छः दूना बारह, छः तिया अठारह, छः दूना बारह, छः तिया अठारह, छः के पहाड़ा में आ रहा था, यानी कितना आ जाएगा तीन बटा दो, तीन बटा दो दर्जन, या इसको लिख सकते हैं, देखिए दो से भाग देंगे, दो गुना एक दो, दो गुना एक दो, दो से भाग देंगे तीन को तो एक बचेगा शेषफल, तो एक यहाँ पे लिख देंगे और यहाँ पे दो, यानी एक पूर्णांक एक बटा दो दर्जन। ठीक है, इसका उत्तर क्या आ जाएगा, एक पूर्णांक एक बटा दो दर्जन केला, यानी डेढ़ दर्जन इसको कह सकते हैं। जैसे बारह एक दर्जन में बारह पीस, यहाँ पे अठारह है तो बारह छः अठारह, यानी आधा दर्जन और, तो एक दर्जन और आधा दर्जन क्या कहेंगे, डेढ़ दर्जन कह सकते हैं, या एक पूर्णांक एक बटा दो दर्जन। तो इस तरह प्रश्न तीन हल कर लेंगे।